हाय एवरीवन, सो आज इस वीडियो के अंदर जो अपना एडा का लेक्चर नंबर टू होने वाला है, सो इस लेक्चर के अंदर अपन देखने वाले हैं यार बहुत ही important term which is analysis या फिर एनालाइज। कोई आपका जो एल्गोरिथम हमने अभी पीछे पिछली वीडियो में समझा था एल्गोरिथम्स के बारे में, सो अब अपन देखने वाले हैं कौन सी एल्गोरिथम बेस्ट होने वाली है, तो अपन उन एल्गोरिथम को क्या करेंगे, अब एनालाइज करेंगे। यही एडा का नाम है Analysis and Design Algorithm, मतलब जो भी अपन ने एल्गोरिथम डिज़ाइन करी है, है ना, अपन करें या कोई और करे, मतलब एल्गोरिथम जो बनी हुई है उसको अब एनालाइज करना है कौन सी बेस्ट होने वाली है, which one is the best algorithm and which one is not the best algorithm. तो अपन इसमें से एक ही एल्गोरिथम सेलेक्ट करेंगे विच जो कि बेस्ट होगी, ठीक है, ऑप्टिमल, ठीक है, ऑप्टिमल एल्गोरिथम यूज़ की जाती है, ऑप्टिमल एल्गोरिथम ही यूज़ करते हैं, ठीक है। ऑप्टिमल एल्गोरिथम अभी आपको नहीं पता होगा क्या है ये चीज़, जिसका टाइम मिनिमम हो और स्पेस भी मिनिमम हो, ये दोनों चीज़ें अपन अभी इसी लेक्चर में थोड़ा सा आगे अच्छे से एक्सप्लेन करने वाले हैं। सो, फिलहाल बेसिक आइडिया लेते हैं एंड समझते हैं थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग एल्गोरिथम्स के ऊपर। देखो यार एल्गोरिथम्स मैंने आपको बता दी कि क्या होती हैं, ठीक है। Let suppose मैंने एक बच्चे को दिया कि यार, एक बच्चे को मैंने प्रोग्राम दिया कि सी प्लस प्लस या फिर नॉर्मल जस्ट प्रोग्राम दिया, ठीक है, एल्गोरिथम लिखने को दी। मैंने बोला यार तेरे को दो नंबर का सम करना है। सो, उसने एक एल्गोरिथम बना ली उस दो नंबर का सम करने की, जिसमें लाइंस ऑफ कोड है eight, let suppose eight lines use हो रही हैं, ठीक है, कितनी लाइन यूज़ हो रही है, एट लाइन। अब दूसरा बच्चा है उसने दूसरी एल्गोरिथम बना ली जिसमें यूज़ हो रही है भैया टेन लाइन, ठीक है। तीसरा बच्चा है जिसने एक और एल्गोरिथम बना ली, उसमें यूज़ हो रही है भैया सिर्फ और सिर्फ फाइव लाइन्स। सो यहाँ पे सीधा आपको दिख रहा है कि कौन सी एल्गोरिथम बेस्ट होने वाली, ये कि ये कि ये, ऑब्वियस सी बात है जिसमें लाइन कम यूज़ हो रही होंगी, ठीक है, तो ये वाली एल्गोरिथम बेस्ट एल्गोरिथम होगी, because अपन ने एक फैक्टर ढूंढ लिया लाइन का कि यार कोड जो लिखा है इसने या फिर जो एल्गोरिथम बनाई है उसमें टोटल लाइंस कितनी यूज़ हो रही हैं, एट लाइंस, इधर टेन हो रही हैं, इधर फाइव हो रही हैं, तो मिनिमम कहाँ पे हो रही हैं, यहाँ पे हो रही हैं। यहाँ पे क्या बच रहा है, स्पेस बच रहा है, वेरिएबल्स बच रहे हैं, ठीक है, वेरिएबल्स ज़्यादा यूज़ करेगा तो ज़्यादा दिक्कत होगी, समझ में, तो सम ही करना है, ठीक। यहाँ पे मान लो इस बंदे ने यार तीन वेरिएबल की हेल्प से सम किया, इसने मान लो चार की हेल्प से सम किया, बट इसने दो वेरिएबल से ही सम कर लिया। सो यहाँ पे लाइन भी कम यूज़ हुई, स्पेस भी मिनिमम हो गया, तो ये बेस्ट एल्गोरिथम हुई इस केस के लिए, ठीक है। अगर इसके तीन सॉल्यूशन है, तीन सॉल्यूशन पॉसिबल है, तो इन तीन सॉल्यूशन में से कौन सा जो बेस्ट एल्गोरिथम हुआ वो यही वाला हो गया जिसमें कम लाइन्स यूज़ हो रही हैं। सो अपन एनालाइज कर रहे हैं एल्गोरिथम्स को ही, तो this is your analysis part, ठीक है, एल्गोरिथम का एनालाइज करना। और अपन वो प्रॉब्लम लेने वाले हैं या फिर वो एल्गोरिथम को चूज़ करने वाले हैं जो कि यार ऑप्टिमल हो। ऑप्टिमल का मतलब मैं यही बता देता हूँ अब, ऑप्टिमल एल्गोरिथम या फिर ऑप्टिमल सॉल्यूशन मतलब जो मिनिमम हो, मतलब ये जिसका टाइम भी मिनिमम हो और स्पेस भी मिनिमम हो, ठीक है, जो बेस्ट हो चीज़ में, जिसमें कॉस्ट भी कम लग रही हो ठीक है, और टाइम भी कम से कम लग रहा हो, स्पेस भी कम से कम लग रही हो। So this is your optimal solution या फिर optimal algorithm. But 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 एक और टर्म आता है ऑप्टिमल की जगह फिजिबल, ठीक है। फिजिबल का मतलब क्या होता है वो भी तो पता होना चाहिए ना। तो फिजिबल का मतलब होता है कि एक प्रॉब्लम के कितने सॉल्यूशन हैं, एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के हाउ मैनी सॉल्यूशंस एग्जिस्ट, ठीक है। जैसे ये अगर एक एल्गोरिथम है, ये दूसरी एल्गोरिथम है, ये तीसरी एल्गोरिथम है, एक ही प्रॉब्लम है, एक ही क्वेश्चन है, उसको सॉल्व करने की तीन डिफरेंट डिफरेंट एल्गोरिथम है, अपन ने एज्यूम कर लिया सिर्फ, ठीक है। तो ये तीनों क्या होंगी, तीनों होंगी फिजिबल सॉल्यूशन। तीनों क्या होंगी, फिजिबल सॉल्यूशन। फिजिबल सॉल्यूशन मतलब जो भी सॉल्यूशन एग्जिस्ट कर रहा है वो, बट ऑप्टिमल सॉल्यूशन मतलब जो बेस्ट हो, ऑप्टिमल ये वाला होगा, फिजिबल ये तीनों होंगे। क्लियर है बात? बात क्लियर है। ये आई थिंक किसी ने आपको बताया नहीं होगा इतनी डिटेलिंग में, क्योंकि आई थिंक सो किसी को पता इसके बारे में ज़्यादा रहता नहीं है, एंड टीचर्स भी बहुत सारे गायब कर देते हैं या ऐसे ऐसे टर्म्स जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि आपको बहुत सारा आगे जब आप एडा पढ़ोगे, डीपी वगैरह पढ़ोगे या फिर बाकी जो आप ग्रीडी अप्रोच पढ़ोगे तो उसमें आप ऑप्टिमल सॉल्यूशन फाइंड करते हो, फिजिबल सॉल्यूशन फाइंड नहीं करते। आपका टारगेट ही होता है ग्रीडी में यही है ना कि आपका टारगेट ये है कि आप ऑप्टिमल सॉल्यूशन फाइंड कर रहे हो, ठीक है। अब बच्चा वहाँ पे कंफ्यूज हो रहा है कि यार एक सॉल्यूशन तो ये भी पॉसिबल है, फिर टीचर ने ये वाला सॉल्यूशन क्यों नहीं लिया, बिकॉज उसमें हो सकता है स्पेस ज़्यादा लग रहा हो या कॉस्ट ज़्यादा लग रही हो या फिर टाइम ज़्यादा लग रहा हो, इसमें से एक आध फैक्टर ज़्यादा लग रहा होगा, इसीलिए टीचर इस सॉल्यूशन को अवॉइड करता है या फिर जो भी है, ठीक है, वो अवॉइड करते हैं। ऑप्टिमल सॉल्यूशन का मतलब यही हुआ कि ये तीनों चीज़ें आपकी मिनिमम से मिनिमम टाइम में, मिनिमम से मिनिमम कॉस्ट लग रही हो, मिनिमम से मिनिमम स्पेस यूज़ हो रहा हो। So this is your optimal solution. Clear है बात? एल्गोरिथम समझा दी मैंने क्या होती है प्रीवियस वीडियो में, जो पहला लेक्चर था उसमें समझा दी गई है। उसके बाद आपको बता दिया गया भैया कि एल्गोरिथम्स क्या होती हैं, फिर उसको प्रोग्राम में क्या अंतर है, है ना, ठीक है, प्रोग्राम और एल्गोरिथम में क्या अंतर है, फिर उसको एनालाइज किस तरीके से करते हैं, ये अपन ने देख लिया अभी इस यहाँ पे, ठीक है। एनालाइज वाला फैक्टर भी अपना क्लियर हो गया। बट अब एक और चीज़ है, एक और चीज़ है, उसको थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं। अब बात करते हैं परफॉर्मेंस की। परफॉर्मेंस कह लो या कॉम्प्लेक्सिटी कह लो, तो मैंने आपको बता दिया कोई भी प्रोग्राम है या फिर कोई भी एल्गोरिथम है उसकी परफॉर्मेंस दो टर्म पे यूज़ होती है, एक है टाइम, दूसरा है स्पेस। इसको आप कह सकते हो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, इसको कह सकते हो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, बात एक ही है। तो जो एल्गोरिथम है जिसका टाइम मिनिमम लग रहा हो, बेस्ट एल्गोरिथम है जिसका टाइम क्या लग रहा हो, मिनिमम। अभी अपन ने देखा उसी को ऑप्टिमल कहते हैं। एंड वही सेम चीज़ है जिसमें मिनिमम स्पेस यूज़ हो रहा हो तो वो एल्गोरिथम भी बेस्ट ही एल्गोरिथम है। जैसे फॉर एग्जांपल यार, फॉर एग्जांपल फॉर एग्जांपल आपके पास मान लो थाउजेंड रुपीज़ हैं, ठीक है। अब ये मैं नहीं बता रहा कि आपने कहाँ से लिए कैसे लिए, हो सकता है आपके पेरेंट्स ने दिए हों या कहीं और से आपके पास है थाउजेंड रुपीज़।
अब आपको लेनी है यार एक छोटी सी चीज़, फॉर एग्जांपल आपको लेना है यार बैट, क्रिकेट बैट, ठीक है। तो अब उसकी जो कॉस्ट है वो भैया है बारह सौ, बट आपके पास है हज़ार रुपये मात्र, तो क्या आप इसको ले पाओगे? यहाँ पे बार्गेनिंग वाला फैक्टर वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है। नहीं तो बोलेंगे बहुत सारे कि भैया हम इंडिया में रहते हैं तो उसको हज़ार दे देंगे, वो बल्ला दे देगा, बैट दे देगा, वट एवर, बट ऐसा नहीं है, वो फिक्स रेट है, वो रेट फ्लैक्चुएट नहीं कर रहा है। सो इस केस में आप नहीं ले सकते, है ना। बट लेट सपोज आपके पास जो पैसे हैं वो ग्रेटर देन, है ना, जो रुपीज़ हैं वो ग्रेटर देन ट्वेल्व हंड्रेड है, ठीक है, तो आप इसको ईजिली ले सकते हो। क्लियर है बात, समझ में आ रही है? तो इसका मतलब क्या हुआ भाई, ये कहानी क्यों बता रहे हो आप? इस कहानी का मतलब ये है कि अगर आपके पास मेमोरी ज़्यादा है, ठीक है, आपके सिस्टम में या फिर आपके डिवाइस में, तो वो आप यहाँ पे ज़्यादा स्पेस वाला प्रोग्राम भी आराम से एग्जीक्यूट कर सकते हो, ठीक है। बट इफ़ एनी केस आपके जो सिस्टम की मेमोरी कम है, तो यार यहाँ पे जो स्पेस अगर आपने किसी प्रोग्राम का ज़्यादा लिख दिया है, किसी एल्गोरिथम में ज़्यादा स्पेस यूज़ हो रहा है, तो आप उस एल्गोरिथम का यूज़ कर ही नहीं पाओगे अपने सिस्टम के अंदर। सो, इसी रीज़न से इसी रीज़न से यहाँ पे हार्डवेयर वाला पार्ट हट जाता है, हार्डवेयर वाला पार्ट हट जाता है। सो, जब भी अपन टाइम और स्पेस कैलकुलेट करेंगे, time and space complexity calculate करते हैं, सो उसमें मशीन डिपेंडेंट का वर्क नहीं होता है। तो मशीन क्या होती है, इंडिपेंडेंट, है ना। ये नहीं है कि तुम्हारे सिस्टम में अगर आठ जी बी रैम है या फिर मेरे सिस्टम में चार जी बी रैम है, तो दोनों में ऑब्वियस ही बात है तुम्हारे में फास्ट होने वाला है। किसी में आठ जी बी रैम है तो प्रोग्राम एग्जीक्यूशन फास्ट होगा, मेरे में अगर चार जी बी रैम है तो मेरा थोड़ा सा स्लो हो जाएगा, तो प्रोग्राम एग्जीक्यूशन यहाँ पे फास्ट हो जाएगा। मैं कहूँगा कि भाई सेम ही कोड लिखा है बट तुम्हारे सिस्टम में जल्दी चल गया, मेरे सिस्टम में थोड़ा लेट चला है, तो तुम्हारा वाला बेस्ट। ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो अपन टाइम और स्पेस फाइंड कर रहे हैं ये सिस्टम का इंडिपेंडेंट रहेगा, सिस्टम से डिपेंड नहीं रहेगा, ठीक है। सिस्टम से क्या रहेगा, इंडिपेंडेंट रहेगा। क्लियर है बात? ये रहेगा। अभी अपन देखने वाले दो टर्म है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दोनों टर्म है, तो वो अभी अपन अभी समझते हैं। तो इतना आपको पार्ट क्लियर हुआ कि जो अपन टाइम कॉम्प्लेक्सिटी निकाल रहे हैं एंड जो अपन स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी निकाल रहे हैं, सो उसमें क्या चीज़ फ़र्क पड़ रही है, उसमें जो मेमोरी या फिर जो हार्डवेयर है वो फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, मतलब कि ये मशीन से इंडिपेंडेंट रहेगा। मशीन से क्या रहेगा, इंडिपेंडेंट रहेगा। क्लियर है बात? क्लियर है बात। इसीलिए मैंने कॉस्ट वाला जो आपको बताया, देखो मशीन का मतलब है कि यार ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपके पास हर बार बारह सौ के ऊपर ही रहे, और आप ये बल्ला खरीद सको, ठीक है, बैट जो भी है। सो ये फ्लक्चुएट नहीं है, या तो आपके पास हज़ार रुपये ही हैं या तो आपके पास बारह सौ ही हैं। ऐसा नहीं है कि आपके पास कभी बारह सौ से ऊपर हो गया, कभी हज़ार से नीचे हो गया, ये सब चीज़ें यहाँ पे नहीं होंगी। अगर अपन टाइम और स्पेस फाइंड करना चाह रहे हैं, ठीक है, तो मशीन से डिपेंडेंट नहीं होगा, मशीन से इंडिपेंडेंट होगा। मतलब कि अगर अपन फॉर एग्जांपल मैं चाह रहा हूँ कि यार एक सम करना, सम ऑफ टू नंबर्स। अब हो सकता है कोई विंडोज़ सेवन में सम कर रहा हो, वही प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर रहा है, थोड़ा सा पुराना विंडो है, और कोई विंडो इलेवन में कर रहा है जो कि लेटेस्ट विंडो है, तो डिफरेंस वहाँ पे सॉफ्टवेयर का भी हो जाएगा, कहीं कहीं हार्डवेयर का भी हो जाएगा। तो मशीन पर डिपेंड नहीं होनी चाहिए चीज़ें, ठीक है। तो उसके बाद अपन ने यहाँ पे एक टर्म निकाला एनालाइज करने के लिए दो चीज़ें। First one is your posterior, posterior और दूसरा है जो आपका प्रायर, प्रायररी, ठीक है। एक होता है पोस्टीरियरी, दूसरा प्रायररी, या फिर posterior algorithm analysis, analysis कह देना, इसको भी Analysis कह देना, ठीक है। तो जनरली जो यूज़ होता है वो ये वाला होता है। इसका मतलब क्या, प्राय, प्राय मतलब पहले, ठीक है, पोस्ट मतलब बाद में, इतना टर्म याद रखना। प्राय का मतलब है पहले, पहले मतलब कोड लिखने से पहले, कोड को लिखने से पहले ही अपन टाइम और स्पेस फाइंड कर लेते हैं। कैसे कर लेते हैं वो अपन आगे चल के पूरा पढ़ने वाले हैं डिटेलिंग में, टेंशन मत लो। तो ये बात क्लियर है कि यहाँ पे अपन क्या पहले कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे अपन क्या पहले कर रहे हैं, ठीक, क्लियर है। एंड पोस्टीरियर में क्या होगा कि अपन ने पूरा कोड लिख लिया, then उसके बाद अपन देख रहे हैं यार ये ऐसा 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 ऐसा, तो इसका टाइम इतना होना चाहिए, इसका स्पेस इतना होना चाहिए। सो ये यूज़ नहीं होता, यूज़ priori Analysis होती है, priori Analysis ही यूज़ होती है। क्यों भैया ऐसा क्या है इसमें? और थोड़ी बहुत डेफिनेशन बता दो कि अगर एग्जाम में आ गया प्रायरी या Posteriori Analysis के बारे में तो अपन क्या लिखेंगे। तो ये दोनों देखो यार, बात तो वही है, मैंने भी बता दिया, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर पे डिपेंड कुछ नहीं होने वाला, इंडिपेंडेंट होने वाले हैं। तो ये जो भी है, पहले पोस्टीरियर की बात कर लेते हैं, है ना, पोस्ट लिख देता हूँ मैं। सो पहले में क्या होगा, पहले में भाई कुछ ऐसा है कि आप जब पहले कोड लिखोगे, कोड लिखोगे, then आपने पूरा कोड लिख लिया, उसके बाद आप यहाँ पे टाइम निकाल रहे हो एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी निकाल रहे हो। ये पहले वाले सिचुएशन में होने वाली है। दूसरे सिचुएशन में priori Analysis में क्या होने वाली है कि पहले ही, पहले ही आपने क्या कर लिया भैया, टाइम और स्पेस निकाल लिया एंड then code लिखना शुरू कर दिया। पहले मतलब एन, आपने जब एनालाइज किया किस चीज़ को, आपने एनालाइज किया भैया प्रोग्राम को या फिर आपका जो कोड था एल्गोरिथम को, ठीक है, आपने अगर एनालाइज किया एल्गोरिथम को, तो उस सिचुएशन में आपने देख लिया कि हाँ कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जिसका टाइम इतना होना चाहिए, कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जिसका स्पेस इतना होना चाहिए। सो यही बेस्ट होती है, ये मशीन पे मिनिमम से मिनिमम डिपेंड होती है। सो ये इसीलिए अपन इसका यूज़ करते हैं, ना ना कि इस चीज़ का, ठीक है, क्लियर है बात। तो I think ये बात आपको क्लियर अच्छे से हो गई होगी कि priori Analysis और Posteriori Analysis में क्या अंतर है। तो एक बार मैं और अच्छे से क्लियर कर देता हूँ शॉर्ट वे में। ये तो मैंने आपको बता दिया कि Analysis का मतलब क्या है। Analysis का मतलब है कि यार अगर आप एल्गोरिथम लिख रहे हो, नंबर ऑफ एल्गोरिथम पॉसिबल है, सो उसमें अपन बेस्ट एल्गोरिथम निकालेंगे एंड जो बेस्ट एल्गोरिथम होगी उसी को ऑप्टिमम एल्गोरिथम कहते हैं, ऑप्टिमम एल्गोरिथम या ऑप्टिमल, ठीक है, बात एक ही है, ऑप्टिमल सॉल्यूशन कहेंगे, एल्गोरिथम कह लेंगे। सो अपन उसी को चॉइस करते हैं। ऑप्टिमल क्या होगी, जिसकी कॉस्ट मिनिमम होगी, टाइम मिनिमम होगा, स्पेस मिनिमम होगा। क्लियर है बात। तो ये सब चीज़ें हैं। उसके बाद फिर अपन ने देखा कि यार मशीन पर डिपेंडेंट नहीं होनी चाहिए, नहीं तो फिर यार यहाँ पे अपन कोई भी डिसाइड नहीं कर पाएगा, क्योंकि बहुत सारी मशीन पॉसिबल है, ठीक है। किसी की मेमोरी बहुत ज़्यादा कम है, किसी में रैम फास्ट है, किसी का कुछ प्रोसेसर स्लो है, किसी का कुछ और स्लो है, तो मशीन पर डिपेंड नहीं होनी चाहिए कोई भी चीज़, अदरवाइज़ यहाँ पे निकालना मुश्किल हो जाएगा। तो थ्योरी वाला जो Analysis वाला फैक्टर है वो यूज़ किया जाता है, एक्सपेरिमेंटल Analysis यूज़ नहीं की जाती, ठीक है, थ्योरेटिकल Analysis यूज़ की जाती है किसी भी एल्गोरिथम का टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी निकालने के लिए। कौन सी Analysis यूज़ होती है? थ्योरेटिकल, थ्योरी वाली, ठीक है, एक्सपेरिमेंटल यूज़ नहीं होती। तो ये कुछ ऐसे ऐसे टर्म्स हैं जो कि आपको पता होने चाहिए। तो एक्सपेरिमेंटल यूज़ नहीं होती, थ्योरेटिकल यूज़ होती है। क्यों यूज़ होती है? Because experimental में मशीन डिपेंडेंट हो जाता है और थ्योरेटिकल में मशीन पे डिपेंड होती ही नहीं चीज़, ठीक है, मशीन पे डिपेंड नहीं होती। एंड अपन ने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि मशीन से इंडिपेंडेंट ही होना चाहिए, तो that's why अपन जब भी एल्गोरिथम की एनालाइज करते हैं, टाइम और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी निकालते हैं, तो वो क्या होता है, थ्योरेटिकल Analysis होती है, है ना। तो इसीलिए अपन यूज़ करते हैं यार priori Analysis. क्लियर है बात। तो I think आपको क्लियर हो गया होगा ये स्टार्टिंग के लेक्चर्स एंड थोड़े बहुत बेसिक है। एंड इसके बाद अपन अब जो नेक्स्ट वीडियो में अपन कॉम्प्लेक्सिटी फाइंड करेंगे एंड जानेंगे कि क्या-क्या चीज़ें हैं।